जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astroaaj में। मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं नवंबर में कन्या राशि के मासिक राशि फल के बारे में, यानी कन्या राशि कैसी होगी, धन की, स्वास्थ्य की, परिवार की, उनके दाम्पत्य जीवन की, उनके प्रेम की स्थिति, उनके सौभाग्य की स्थिति, क्या ग्रह गोचर रंग लाने वाले हैं, इसके बारे में इस कार्यक्रम में हम डिटेल में मित्रों कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। और चर्चा अगर आपको अच्छी लगी, हमारा कुंडली का विश्लेषण अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और कन्या राशि वाले जितने भी व्यूअर हमारा मंथली राशिफल देखते हैं उनको मैं कहना चाहता हूं, साल 2024 कन्या राशि के लिए कैसा रहेगा इसके बारे में जो वीडियो है वो अपलोड कर दी गई है, क्योंकि अब कन्या राशि पे गुरु चंडाल दोष भी खत्म है, यानी कि साल 2024 में कुछ बड़ा परिवर्तन कन्या राशि के जीवन में अब आने वाला। अब क्या परिवर्तन आएगा उसके लिए आप YouTube channel में जाएं Astro aaj में और वो वीडियो जरूर देखें। चलिए सबसे पहले हम नवंबर के बारे में बात कर लेते हैं, स्वास्थ्य के बारे में बात कर लेते हैं। तो भाई नवंबर के महीने में कन्या राशि में ही केतु विराजमान है और इसका पूरा प्रभाव नवंबर के महीने में कन्या राशि को पड़ेगा, मिलेगा। यानी कि नवंबर में थोड़ा दर्द की समस्या, हाथ पैरों में दर्द, पीठ में दर्द, सर में दर्द, माइग्रेन में दर्द, मतलब हल्का मीठा मीठा दर्द आपको रहने वाला है, मसल्स का दर्द रहने वाला है। खासकर अगर देखा जाए एक तारीख से लेकर और 25 तारीख, यानी करीबन करीबन पूरा महीना हल्का हल्का दर्द आपके शरीर में रहने वाला है। यानी नवंबर के महीने वैसे आत्मविश्वास अच्छा रहेगा, लेकिन दर्द की समस्या रहेगी। धन की स्थिति के बारे में बात करें तो तीन ग्रह धन भाव में कन्या राशि के बैठे हैं, सूर्य, बुध और मंगल। तीनों ग्रह बैठने से तीन बड़े लाभ नवंबर में कन्या राशि को हो सकते हैं और साथ ही साथ कुछ खर्चा भी नवंबर के महीने में आपका होगा। सबसे पहले कन्या राशि के तीन बड़े लाभ के बारे में बात कर लेते हैं। यदि आपने गवर्नमेंट में कुछ अप्लाई किया है, कोई फंड आपके आने वाला है, तो वो भाई नवंबर में आपका आ जाएगा, ऐसा योग नजर आ रहा है। या सरकारी योजना का या सरकारी धन लाभ आपको नवंबर में मिलता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही साथ दूसरा देखा जाए तो एक्स्ट्रा डील आपकी हो सकती है या एक्स्ट्रा अचानक धन लाभ, कहीं ना कहीं से धन लाभ आपको काम के अलावा नवंबर में दिखाई देगा। साथ ही साथ देखा जाए कार्यस्थल से भी आपको जबरदस्त धन लाभ होगा। तो तीन बड़े लाभ कन्या राशि को नवंबर में नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ खर्चा भी होगा, धन यानी धन का आएगा, धन आपका रिपेयरिंग में खर्चा होगा, आपका वाहन में धन खर्च होगा, मशीन किसी मशीनरी में आपका धन खर्च होगा। अब बात कर लेते हैं पारिवारिक जीवन की। तो पारिवारिक जीवन में देखा जाए तो नवंबर में भाई आपके फैमिली मेंबर का कोई रुका हुआ अटका हुआ मांगलिक काम, विवाह, संतान, शादी का बन सकता है या आपको फैमिली फंक्शन के लिए परिवार के साथ में जाना पड़ सकता है, यानी पारिवारिक किसी मांगलिक काम या तो आपके घर में होगा या रिश्तेदारी में होगा, वहां आपको जाना पड़ सकता है। घर के अंदर नवंबर में पॉजिटिव वाइब परिवार के अंदर रहेगी, पूजा पाठ का माहौल रहेगा, हवन का माहौल आपके नवंबर में रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि की संतान के बारे में। तो संतान की स्थिति चाहे छोटी हो बड़ी हो, नवंबर का महीना नॉर्मल स्थिति वाला रहेगा, यानी ठीक ठाक रहेगा। बस संतान के अंदर आलसपन अधिक दिखाई देगा। संतान को 10 बार एक काम को करने को आपको कहना पड़ेगा, कहीं जाने को कहना पड़ेगा, किसी बात को मनाने के लिए संतान के साथ में बस स्ट्रगल करना पड़ेगा, बाकी नॉर्मल है। अब बात कर ले विद्यार्थियों के लिए, तो विद्यार्थियों के लिए नवंबर का महीना यानी पूरा नवंबर 1 से 30 नवंबर तक नॉर्मल रहने वाला है। देखा जाए तो कुछ अच्छा भी रहेगा, कुछ बुरा भी रहेगा, यानी बुरा क्या रहेगा अच्छा क्या रहेगा। पहला, परिवार से माता-पिता से आपकी कोई इच्छा मानी जा सकती है, कोई बड़ा गिफ्ट आपको नवंबर में मिल सकता है, लेकिन याद रखिएगा दोस्तियों के बहकावे में नवंबर को नहीं आना है। वो नशे और जुए में आपको फंसा सकते हैं, आपसे ये कह सकते हैं कि ये चीज़ें करनी है, तो नशे और जुए से आपको सावधान रहना है। दोस्त आपको इसकी आदत डाल सकते हैं या इसका पहला चरण आप नवंबर में या पहला गलत काम आप नवंबर में कर सकते हैं। थोड़ा सट्टा नशा जुए से आपको नवंबर में सावधानी रखनी है, कोई कितना भी फोर्स करे आपको करना नहीं है। साथ ही साथ आप कन्या राशि के नौकरी भाव के बारे में बात कर लेते हैं। तो भाई शनि 4 नवंबर से मार्गी हो जाएंगे, यानी शश योग आपका एक्टिव, यानी 4 नवंबर के बाद आपकी ऑफिस में आपकी पावर बढ़ा दी जाएगी, मैनेजमेंट आपको बड़ा पद दे सकता है या बड़ा प्रोजेक्ट दे सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। और नवंबर के महीने में आपको पद धन का लाभ भी होगा और नवंबर के महीने में शनि के कारण आप काम में बड़े बिजी भी रहने वाले हैं, यानी नौकरी में तो कुछ बड़ा नवंबर में होता हुआ नजर आ रहा है। दाम्पत्य जीवन के बारे में अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम प्रेमी प्रेमिका लव कपल के बारे में बात करें तो भाई आपके पार्टनर का नवंबर के महीने में पद प्रमोशन के योग बनते हैं, करियर में उनको पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा और, और आपका पार्टनर करियर के या जॉब से या व्यापार करते हैं उसमें बड़ा खुश होता हुआ नजर आएगा। हाँ, साथ ही साथ पार्टनर देखा जाए नवंबर के महीने में हाथ पैरों के दर्द की समस्या उनको रह सकती है या हल्की चोट आपके पार्टनर को नवंबर में लग सकती है।
बात करें पति पत्नी की, तो पति पत्नी के लिए बात करें तो नवंबर का महीना भाई आपका पार्टनर किसी साधना, किसी पूजा पाठ में बिजी रहने वाला है। हाँ, करियर में पद प्रमोशन के अच्छे योग नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ पार्टनर के साथ में आप किसी मंदिर के में जाएंगे नवंबर में या तीर्थ यात्रा में जाएंगे, ऐसा योग नजर आ रहा है। और पार्टनर के परिवार के अंदर कोई मांगलिक काम होने के योग नजर आ रहे हैं, यानी पार्टनर के भाई बहन या माता पिता या उनके परिवार में नवंबर में कोई ना कोई मांगलिक काम होगा जिसमें आप पार्ट लेंगे, यानी पार्टनर के द्वारा आपको कोई ना कोई आप उनके परिवार से रिलेटेड खुशखबरी या मांगलिक काम का शुभ समाचार आपको सुनाई देगा। तो कुल मिला के प्रेमी प्रेमिका हो, पति पत्नी हो, दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा है। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि वाले उनकी जो व्यापार करते हैं, दुकान चलाते हैं। तो नवंबर के महीने में दो घटनाएं शुभ और एक घटनाएं अशुभ रहेगी। दो घटनाएं शुभ क्या होगी? पहला चीज, आपका सरकारी रुका हुआ काम, फंसा हुआ काम, सरकारी उलझन आपकी नवंबर में शॉर्ट आउट होगी। साथ ही साथ सेल्स और परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त रहने वाली है नवंबर के महीने में। अशुभ के बारे में बात करें तो मशीन में बड़ा खर्चा रहेगा, बिजली पे आपका खर्चा रहेगा, मशीन और बिजली इसमें आप थोड़ा परेशान रह सकते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए तो सेल्स के लिए अच्छा नवंबर का महीना रह सकता है। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।